हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका गौरी मॉम्स ब्लॉग में। आज मैं लाई हूँ एक ऐसा नाश्ता जो हम सिवैयों को यूज करेंगे और इसके यूज़ करने के बाद आप जो ये नाश्ता बनाएंगे वो आप पूड़ी, कचौड़ी और समोसा खाना भूल जाएंगे। इतनी जल्दी झटपट बन जाता है फ्रेंड। ये देखिए, हमने कुछ इसमें वेजीज काटनी है। हमने बंद गोभी, गाजर और ये अदरक को मैंने क्रश कर लिया है। आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी डालिए और प्याज भी डालिए, पर मैंने इसमें पेस्ट और प्याज इसलिए नहीं डाला है क्योंकि मेरी बुआ आने वाली थी, तो जो मेरी बुआ हैं वो प्याज नहीं खाती हैं, इसकी वजह से मैंने प्याज को स्किप करा है। और ये देखिए फ्रेंड, मेरा आलू थोड़ा ठंडा हो गया था तो मैंने इसका जो भरता बनाया थोड़ा सा ढीला बना है। आप गरम गरम आलू का भरता बनाइएगा तो ये बहुत अच्छे से बन के तैयार होता है। ये देखिए, हमने सारे भरते का इसमें पेड़े जैसे बना लिए हैं। अब हमें थोड़ा सा मैदा और इसमें हमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डालना है ताकि ये जो क्रिस्पी बने। और इसकी देखिए कंसिस्टेंसी कुछ ऐसे रखनी है। ये देखिए फ्रेंड, हमने इसको घोल को तैयार कर लिया है। फ्रेंड, अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और पास में बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि समय समय पर मेरी आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और ये देखिए, जो महीन वाली सेवइयाँ होती हैं, जो पैकेट में आती हैं, जो बहुत महीन होती हैं, उसका हमें कुछ बुरादा ऐसा बना लेना है और उसी अरारोट में हमें बॉल्स को डिप करके इन सेवइयों में ऐसे ब्रेड क्रम्ब की जैसे इसको लगा के और इसको डीप फ्राई कर लेना। आप सेलो फ्राई भी कर सकते हैं, इसको पतला सा चपटा ऐसा करके सेलो फ्राई भी कर सकते हैं, पर मुझे जल्दी बनाना था तो मैंने डीप फ्राई किया। आप देखिए इस तरीके से बनाइए और ये इतने अच्छे बनते हैं खाने में, मतलब सबको बहुत पसंद आए। मेरे बच्चे का बर्थडे था उस दिन, तो मैंने यही मतलब cutlet बनाए और इतने टेस्टी और इतने यम्मी लगे खाने में। और ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से बन के तैयार होते हैं। और देखिए, हम दिखाते हैं आप कि ये कितने क्रिस्पी हैं। देखिए, आप देख ही सकते हैं, आपने सुना, ये इस तरीके से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन के तैयार होते हैं फ्रेंड। आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट्स करिएगा और वीडियो फुल वॉच करने के लिए thank you, धन्यवाद, राधे राधे।